नमस्कार, VKB News की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। अतिवृष्टि की मार झेल रहे किसानों के लिए बुरी खबर है। मौसम विभाग ने आगामी तीन दिन तक बारिश की संभावना व्यक्त की है। इस परेशानी के अलावा दुख भरी खबर ये भी है कि पुणे के कात्रज के राजीव गांधी प्राणी संग्रहालय में सफेद पट्टी वाली प्रियदर्शनी बाघिन का निधन हो गया है। वो पिछले तीन चार दिनों से बीमार थी, जिससे उसका खाना पीना भी कम हो गया था। दुखद खबरों की इस कड़ी में पुणे जिले के शिक्रापुर में रूह को कंपा देने वाली घटना हुई है। यहाँ एक सड़क के किनारे बाइक रोककर फोन पर बात कर रहे परिवार को एक तेज गति से जा रही कंटेनर ने जोरदार टक्कर मार दी। हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। बात राजनीतिक और प्रशासनिक की करें तो जहां उद्धव सरकार ने मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त को 21 तक गिरफ्तार न करने की बात कही है, वहीं पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें और बढ़ गई हैं। सीबीआई को पता चला है कि महाराष्ट्र में करीब 50 पुलिस अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग में गड़बड़ी हुई है। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों पर अब विस्तार से नजर डालते हैं।
मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक राज्य के कई हिस्सों में जोरदार बारिश की संभावना जताई है। इससे किसानों की चिंता बढ़ गई है, क्योंकि अतिवृष्टि से फसलों की भारी तबाही हुई है। मौसम विभाग के अनुसार आगामी तीन दिन तक कोंकण में अधिकांश जगहों पर बारिश तथा मध्य महाराष्ट्र में भी बादलों की गड़गड़ाहट के साथ बिजली चमकने की संभावना है। मराठवाड़ा और विदर्भ में भी कमोबेश ऐसी ही स्थिति बनी रहेगी। दो दिन पहले राज्य के मदद व पुनर्वसन मंत्री विजय वडेट्टीवार ने कहा था कि सितंबर महीने में इकहत्तर लोगों ने जान गंवाई, जबकि राज्य में इस वर्ष हुई भारी बारिश में 436 नागरिकों की मौत हुई है। राज्य में कई जगहों पर चार और कुछ जगहों पर आठ बार भारी बारिश हुई। भारी बारिश से काफी नुकसान हुआ है। केवल बिजली गिरने से ही एक सौ छियानवे लोगों की मौत हुई है। गुलाब चक्रवात की वजह से दो दिन हुई बारिश के कारण कई जगह नदियां उफान पर है। खेती का नुकसान हुआ है, कई जानवर पानी में बह गए। कुछ जगहों पर 100 से 150 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। गुलाब चक्रवात की वजह से 7 से 8 हजार करोड़ के नुकसान का अनुमान है। ऐसे में तीन दिन तक बारिश की स्थिति बने रहने से भारी नुकसान हो सकता है। खासकर किसानों में चिंता का माहौल है। पुणे के कात्रज के राजीव गांधी प्राणी संग्रहालय में सफेद पट्टी वाली प्रियदर्शनी बाघिन का निधन हो गया है। वह पिछले तीन चार दिनों से बीमार थी, जिससे उसका खाना पीना भी कम हो गया था। प्राणी संग्रहालय प्रशासन के अनुसार पिछले चार से पांच वर्षों से वह सही तरह से चल नहीं पा रही थी, इसलिए उसे पर्यटकों को नहीं दिखाया जाता था। साथ ही उसके अंग भी जख्मी हो गए थे।
सामान्यतः बाघों की उम्र 16 से 18 वर्ष होती है। प्राणी संग्रहालय प्रशासन ने बताया कि कम से कम एक दो महीने और प्रियदर्शनी के जीने की उम्मीद थी, लेकिन आज उसने आखिरी सांस ली। इसलिए प्राणी संग्रहालय के बाघों की संख्या अब आठ से सात हो गई है। बाघिन का पोस्टमार्टम करने के बाद प्राणी संग्रहालय के संचालक राजकुमार जाधव और कर्मचारियों की उपस्थिति में उसका अंतिम संस्कार किया गया। राजीव गांधी प्राणी संग्रहालय में अब कुल चार बाघ और तीन बाघिन हैं। इनमें से प्राणी संग्रहालय में हाल ही में अर्जुन और भक्ति की जोड़ी औरंगाबाद से दाखिल हुई है। उनके साथ ही रिद्धि, गुरु, आकाश और तानाजी ऐसे छह पीली पट्टी वाले बाघ हैं, जबकि राजकोट से आई सफेद पट्टी वाली बाघिन का नाम अभी नहीं रखा गया है। पुणे जिले के शिक्रापुर में रूह को कांप देने वाली घटना हुई है। ये एक सड़क के किनारे बाइक रोककर फोन पर बात कर रहे परिवार को तेज गति से जा रही कंटेनर ने जोरदार टक्कर मार दी। इस भीषण घटना में एक ही परिवार के तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। इस घटना में तीन साल की बच्ची बाल बाल बच गई है, लेकिन वह गंभीर रूप से जख्मी हो गई है। ये सभी लोग जाते गांव बुद्रुक के रहने वाले थे। जानकारी के अनुसार अशोक अपनी पत्नी और दो बेटियों के साथ शिक्रापुर चाकन रोड से जा रहे थे। जातेगांव फाटा से जाते वक्त उन्हें एक कॉल आया, इसलिए पवार ने सड़क किनारे बाइक खड़ी कर दी और फोन पर बात करने लगे। इसी दौरान पीछे से तेज गति से आई कंटेनर ने बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। इस घटना में बाइक के साथ परिवार के लोग कंटेनर के नीचे चले गए। हादसे में तीन साल की बच्ची बाल बाल बच गई। पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर सभी को उपचार के लिए अस्पताल भेजा, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। डॉक्टर ने तीनों को मृत घोषित कर दिया। तीन साल की बच्ची का उपचार चल रहा है। गिरफ्तार कंटेनर चालक का नाम संजय बालाजी येलगटे है। चश्मदीदों ने बताया कि कंटेनर की गति काफी तेज थी। महाराष्ट्र सरकार ने बॉम्बे उच्च न्यायालय से कहा कि वह मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह के खिलाफ एससी एसटी अत्याचार रोकथाम अधिनियम के तहत दर्ज एक मामले में 21 अक्टूबर तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं करेगी। एक अन्य मामले में राज्य सरकार ने अदालत को आश्वस्त किया कि ये भारतीय पुलिस सेवा की एक अन्य अधिकारी रश्मि शुक्ला के खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं करेगी। पूर्व पुलिस आयुक्त के अधिवक्ता वाईपी याग्निक ने बताया कि महाराष्ट्र सरकार ने परमबीर सिंह के खिलाफ कोई कठोर कार्रवाई अर्थात गिरफ्तारी जैसी कार्रवाई नहीं करने के 24 मई 2021 के आश्वासन की अवधि बढ़ा दी है। न्यायमूर्ति एस एस शिंदे और न्यायमूर्ति एन जे जामदार की पीठ ने ठाणे पुलिस द्वारा सिंह के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी रद्द करने के लिए उनकी याचिका पर सुनवाई 20 अक्टूबर तक स्थगित कर दी। बता दें कि सिंह के खिलाफ ठाणे में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अत्याचार रोकथाम अधिनियम के तहत अप्रैल में मामला दर्ज किया गया था। ये मामला एक पुलिस निरीक्षक बी आर घरजे की शिकायत पर दर्ज किया गया था। घरजे अकोला पुलिस में पदस्थापित है। घरजे ने दावा किया कि उन्होंने कुछ आरोपियों का पक्ष लेने के लिए सिंह के गैरकानूनी आदेशों को मानने से इनकार कर दिया, तो उन्होंने अन्य अधिकारियों के साथ साजिश रची और उन्हें रंगदारी के झूठे मामलों में फंसा दिया।
महाराष्ट्र के चर्चित भ्रष्टाचार मामले में कुर्सी गंवाने वाले राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दरअसल सीबीआई को अपनी जांच में पता चला है कि महाराष्ट्र में करीब 50 पुलिस अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग में गड़बड़ी हुई है। सूत्रों के मुताबिक सभी ट्रांसफर पुलिस एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड यानी पीईबी की मीटिंग के बाद हुए थे। ये मीटिंग सितंबर 2020 में हुई थी। अब ये मीटिंग जांच टीम के रडार पर है। महाराष्ट्र पुलिस एक्ट के मुताबिक हाई प्रोफाइल ट्रांसफर से पहले पीईबी की मीटिंग जरूरी है। इस मीटिंग की अध्यक्षता गृह विभाग के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी करते हैं, जबकि डीजीपी और आईजी इसके वॉइस चेयरपर्सन होते हैं। इस मीटिंग में महाराष्ट्र के अन्य वरिष्ठ पुलिस अधिकारी भी मौजूद रहते हैं, जिसके बाद ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर अंतिम निर्णय लिया जाता है। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख पर 100 करोड़ रुपए की वसूली के आरोपों की जांच कर रही सीबीआई ने राज्य के मुख्य सचिव सीताराम कुंटे और डीजीपी संजय पांडे को तलब भी किया है। देशमुख पिछले तीन महीने से फरार चल रहे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसान आंदोलन के नाम पर अपनी राजनीतिक रोटी सेंकने वालों की जमकर क्लास ली है। उन्होंने कहा कि अभी तक कोई एक शख्स भी ये बता नहीं सका है कि किस बिंदु में बदलाव की जरूरत है। दरअसल उन्हें डर है कि अगर इस तरह के फैसले लिए गए तो मोदी की सफलता को कोई रोक नहीं पाएगा। अगर आप किसान हित में किए गए सुधारों का विरोध करने वालों को देखोगे तो आपको बौद्धिक बेईमानी और राजनीतिक धोखाधड़ी का असली मतलब दिखेगा। असली मतलब का उल्लेख एक किताब में भी किया गया है। नई किताब में दावा किया गया है कि महात्मा गांधी की हत्या की साजिश उन्नीस में स्वतंत्रता प्राप्ति से एक सप्ताह पहले ही रच ली गई थी। ये किताब महात्मा गांधी की हत्या के लिए इस्तेमाल की गई बेरेटा पिस्तौल तथा ग्वालियर के एक डॉक्टर द्वारा इसकी व्यवस्था किए जाने सहित पूरी घटना का विवरण पेश करती है। राजनीति की बात करें तो असम कांग्रेस ने अपने ही एक मौजूदा विधायक शर्मन अली अहमद को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। नोटिस में असम प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने कहा है कि आप कांग्रेस का हिस्सा रहते हुए भाजपा के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट का भी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम किसी को डीएनए टेस्ट के लिए फोर्स नहीं कर सकते, सामान्य प्रक्रिया के रूप में नहीं बल्कि आवश्यक मामले में ही डीएनए परीक्षण का निर्देश देना चाहिए, क्योंकि डीएनए परीक्षण के लिए अनिच्छुक व्यक्ति को बाध्य करना व्यक्तिगत स्वतंत्रता और निजता के अधिकार का उल्लंघन है। इसके अलावा दक्षिण पश्चिम दिल्ली में एक पुलिस थाने के बाहर कथित तौर पर हंगामा करने और पुलिसकर्मियों पर हमला करने के आरोप में तिरपन अफ्रीकी नागरिकों को गिरफ्तार किया गया है। आज देश में घटित घटनाओं में पांच खास खबरें हम आपके लिए लाए हैं, तो आइए इन खबरों को विस्तार से जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारी सरकार छोटे किसानों को सशक्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। कृषि कानूनों को लेकर हम पहले दिन से कह रहे हैं कि जिन बिंदुओं पर असहमति है, सरकार बैठकर उस पर बात करने के लिए तैयार है। इस संबंध में कई बैठकें भी हुई है, लेकिन अभी तक कोई एक शख्स भी यह बता नहीं सका है कि किस बिंदु में बदलाव की जरूरत है। दरअसल उन्हें डर है कि अगर इस तरह के फैसले लिए गए तो मोदी की सफलता को कोई रोक नहीं पाएगा। एक साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि कई राजनीतिक दल है जो चुनाव से पहले बड़े-बड़े वादे करते हैं, उन्हें मैनिफेस्टो में भी डालते हैं। फिर जब वक्त आता है वादा पूरा करने का, तो यही दल यू टर्न ले लेते हैं और अपनी ही किए वादों को लेकर हर तरह की मनगढ़ंत और झूठी बातें फैलाते हैं। अगर आप किसान हित में किए गए सुधारों का विरोध करने वालों को देखेंगे तो आपको बौद्धिक बेईमानी और राजनीतिक धोखाधड़ी का असली मतलब दिखेगा। ये वही लोग हैं जिन्होंने मुख्यमंत्रियों को पत्र लिखकर वही करने को कहा जो हमारी सरकार ने किया है। ये वही लोग हैं जिन्होंने अपने मैनिफेस्टो में लिखा कि वे वही सुधार लागू करेंगे जो हम लेकर आए हैं। फिर भी चूंकि हम एक अलग राजनीतिक दल है जिसे लोगों ने अपना प्यार दिया है और जो वही सुधार लागू कर रहा है, तो उन्होंने पूरी तरह यू टर्न ले लिया है और बौद्धिक बेईमानी का भोंडा प्रदर्शन कर रहे हैं। यह पूरी तरह से नज़रअंदाज कर लिया गया है कि किसान हित में क्या है। सिर्फ इसको सोचा जा रहा है कि राजनीतिक रूप से उन्हें फायदा कैसे होगा। महात्मा गांधी की हत्या की साजिश 1947 में स्वतंत्रता प्राप्ति से एक सप्ताह पहले ही रच ली गई थी। यह दावा एक नई किताब में किया गया है जो हत्या के लिए इस्तेमाल की गई बेरेस्टा पिस्तौल तथा ग्वालियर के एक डॉक्टर द्वारा इसकी व्यवस्था किए जाने सहित पूरी घटना का विवरण पेश करती है। अप्पू एस्थोस सुरेश और प्रियंका कुटम राजू द्वारा लिखी गई किताब the murderer, the monarch and the fakir, a new investigation of Mahatma Gandhi assassination, Gandhi की हत्या की परिस्थितियां, इसके कारणों और इसके बाद की जांच आदि पर प्रकाश डालती है। किताब पूर्व में संज्ञान में न ली गई खुफिया रिपोर्ट और पुलिस रिकॉर्ड के आधार पर उस समय की रियासतों की भूमिका, अतिपुरुषत्व की भावना और देश को मिली स्वतंत्रता के परिप्रेक्ष्य में उभरी एक दक्षिणपंथी भावना की पड़ताल भी करती है। हार्पर कोलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित पुस्तक में लेखकों ने कहा है कि गांधी की हत्या किसी एक व्यक्ति या हिंदू महासभा के कुछ कट्टर सदस्यों का काम नहीं थी। इसमें कहा गया है कि ऐसा नहीं है कि हत्या की साजिश 30 जनवरी 1948 से कुछ सप्ताह पहले ही रची गई हो। पुस्तक में लेखकों ने लिखा है, हमने किताब में जो नए साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं वे इस ओर इशारा करते हैं कि इसकी साजिश 1947 में आज़ादी मिलने से एक सप्ताह पहले ही रच ली गई थी। हमारा मत है कि यह खोज भारत के इतिहास के एक निर्णायक क्षण की समकालीन समझ के लिए काफ़ी अहम है। असम कांग्रेस ने अपने एक मौजूदा विधायक शर्मन अली अहमद को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। नोटिस में असम प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने कहा है कि आप कांग्रेस पार्टी का हिस्सा रहते हुए भाजपा के एजेंट के रूप में काम कर रहे हैं। सीएम हेमंत बिस्व शर्मा के निकटता के कारण आपको विशेष रूप से चुनाव के समय कांग्रेस को नुकसान पहुंचाने के लिए इस तरह की टिप्पणी करने के लिए प्रायोजित किया जा रहा है। एक विधायक के रूप में मीडिया में आपकी सांप्रदायिक रूप से भड़काऊ टिप्पणी असम आंदोलन की पिछली घटनाओं के पुराने घावों को कुतर रही है। आपका बयान सभी समुदाय के लोग पूरी तरह से असंवेदनशील और एपीसीसी के लिए गैर जरूरी है। उपचुनाव से पहले आपकी टिप्पणियों को कांग्रेस पार्टी को नुकसान पहुंचाने के इरादे से राजनीति से प्रेरित माना जाता है।
शरमन अली अहमद ने मीडिया को बताया है कि असम आंदोलन के दौरान 1943 में धौलपुर इलाके में संदिग्ध बांग्लादेशी प्रवासियों द्वारा मारे गए आठ लोग शहीद नहीं थे, बल्कि हत्यारे थे। उन्होंने उस दौरान असम आंदोलन के नाम पर कई लोगों की हत्या कर दी थी, क्योंकि ग्रामीण उनसे डरते थे और अपनी रक्षा के लिए उन्हें मार देते थे। कई राजनीतिक, गैर राजनीतिक संगठनों ने कांग्रेस विधायक शरमन अली अहमद द्वारा दिए गए विवादास्पद सांप्रदायिक बयान की कड़ी निंदा की है और उनसे बिना शर्त माफी की मांग की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम किसी को डीएनए टेस्ट के लिए फोर्स नहीं कर सकते, सामान्य प्रक्रिया के रूप में नहीं, बल्कि आवश्यक मामले में ही डीएनए परीक्षण का निर्देश देना चाहिए, क्योंकि डीएनए परीक्षण के लिए अनिच्छुक व्यक्ति को बाध्य करना व्यक्तिगत स्वतंत्रता और निजता के अधिकार का उल्लंघन है। न्यायालय ने कहा कि ऐसी परिस्थितियों में जहां संबंध को स्थापित करने के लिए अन्य सबूत उपलब्ध है, अदालत को आमतौर पर रक्त जांच का आदेश देने से बचना चाहिए। न्यायमूर्ति आर सुभाष रेड्डी और न्यायमूर्ति ऋषिकेश रॉय की पीठ ने कहा कि डीएनए एक व्यक्ति के लिए विचित्र है और इसका इस्तेमाल किसी व्यक्ति की पहचान करने, पारिवारिक संबंधों का पता लगाने या यहाँ तक कि संवेदनशील स्वास्थ्य जानकारी को प्रकट करने के लिए किया जा सकता है। पीठ ने कहा कि इसका उत्तर के एस पुट्टुस्वामी बनाम भारत संघ में इस न्यायालय के सर्वसम्मत निर्णय से लिया जा सकता है, जिसमें निजता के अधिकार को भारत में संवैधानिक रूप से संरक्षित अधिकार घोषित किया गया है। न्यायालय ने दिवंगत त्रिलोकचंद गुप्ता और दिवंगत सोना देवी द्वारा छोड़ी गई संपत्ति के स्वामित्व की घोषणा के अनुरोध को लेकर अशोक कुमार द्वारा दाखिल एक अपील पर यह फैसला दिया। उन्होंने दंपत्ति की तीन बेटियों को मुकदमे में प्रतिवादी के रूप में पेश किया और खुद को त्रिलोकचंद गुप्ता और सोना देवी का पुत्र होने का दावा किया है। दक्षिण पश्चिम दिल्ली में एक पुलिस थाने के बाहर कथित तौर पर हंगामा करने और पुलिसकर्मियों पर हमला करने के आरोप में तिरपन अफ्रीकी नागरिकों को गिरफ्तार किया गया है। घटना 26 सितंबर की रात की है। पुलिस के मुताबिक एक अफ्रीकी व्यक्ति की यहाँ के एक अस्पताल में संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी, जिसके बाद डॉक्टरों ने उसके दोस्तों को इस बारे में पुलिस को सूचित करने को कहा था, लेकिन उसके दोस्त शव ले जाने पर अड़ गए, जिसके कारण कहासुनी हुई और पुलिस को बुलाना पड़ा। इसके बाद मोहन गार्डन पुलिस थाने के बाहर भीड़ एकत्रित हो गई और अफ्रीकी लोगों ने पुलिसकर्मियों पर हमला कर दिया। यह घटना एक स्थानीय व्यक्ति के मोबाइल फोन में कैद हो गई और घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वीडियो में कई लोग थाने में तोड़फोड़ करते और इलाके में वाहनों को नुकसान पहुंचाते नजर आ रहे हैं। पुलिस ने बताया कि लगभग 20 से 25 अफ्रीकी नागरिक हाथों में पत्थर और रॉड लेकर थाने में घुस गए। उन्होंने थाने पर हमला किया और पथराव किया। उन्होंने थाने के अंदर और बाहर वाहनों को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। पुलिस ने कहा कि अफ्रीकी नागरिकों ने कर्मियों पर भी हमला किया, जिसमें तीन पुलिसकर्मी घायल हो गए। इसके बाद स्थिति को काबू करने के लिए पुलिस को हवा में गोलियां चलानी पड़ी, जिसके बाद वे मौके से फरार हो गए।
वैश्विक स्तर पर देखें तो एशिया के दो बड़े देश भारत और पाकिस्तान की खबर आज सुर्खियों में है, जहां पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने अपनी फजीहत कराई है, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दुनिया तारीफ करते नहीं थक रही है। इमरान की फजीहत तहरीक तालिबान के साथ बातचीत के मुद्दे को लेकर हो रही है, तो मोदी की तारीफ कोरोना उन्मूलन और वैक्सीनेशन को लेकर हो रही है। इसके अलावा कोलंबो पोर्ट पर भारतीय कंपनी के स्वामित्व वाले समुद्री टर्मिनल के निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। बहुप्रतीक्षित योजना को श्रीलंका में सरकारी मंजूरी मिलने के बाद the Sri Lanka ports authority और भारत की निजी क्षेत्र की कंपनी के बीच इसके लिए करार हुआ है। बड़ी खबर यह भी है कि भारत के खिलाफ नापाक साजिश रच रही पाकिस्तानी सेना के अधिकारी अब चीनी की सेना पीएलए के भारत से लगती सीमा के थिएटर कमांड के मुख्यालय में तैनात है। इसी पाकिस्तान से जुड़ी असरदार खबर यह भी है कि देश चलाने के लिए वहां भांग की खेती पर जोर दिया जा रहा है। पिछले दिनों वहां के मंत्री फवाद चौधरी ने देश के पहले भांग के खेत का उद्घाटन किया। दुनिया को अपनी ओर आकर्षित करने वाली इन पांच बड़ी खबरों को आइए अब विस्तार से जानते हैं।
पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने फिर अपनी फजीहत कराई है। दरअसल उन्होंने कहा कि सरकार प्रतिबंधित संगठन तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ बातचीत कर रही है ताकि उन्हें अपने हथियार डालने और देश के संविधान के दायरे में लाया जा सके। इमरान ने इसे सुलह प्रक्रिया की शुरुआत बताया है। कहा है कि वह बातचीत से समझौते की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन अभी कुछ साफ नहीं है। पाकिस्तान के साथ दुनिया में इसी बात को लेकर उनकी आलोचना की जा रही है। विपक्षी पार्टियों ने कहा है कि यह शहीद परिवारों के घावों पर नमक छिड़कने जैसा है। आखिरकार केंद्रीय सूचना मंत्री फवाद चौधरी को सफाई देने सामने आना पड़ा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आग और खून की नदी से गुजरा है। हमने हजारों लोगों को खोया है। इन बलिदानों की वजह से हमने अलकायदा जैसे आतंकी संगठनों को हराया है। उन्होंने इसका भी जिक्र किया कि हाल ही में राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने कहा था कि वे कुछ टीपी सदस्यों को माफ़ी दे सकते हैं यदि वे सशस्त्र समूह और आपराधिक गतिविधियों में शामिल नहीं है। गौरतलब है कि टीटीपी का मकसद इस्लामाबाद में तालिबान के इस्लामी शासन को स्थापित करना है और इसी कड़ी में वह पाकिस्तान के कई इलाकों में लगातार हमले करता रहता है। कोरोना की लड़ाई में अमेरिका ने भारत की जमकर तारीफ की है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन प्रशासन के एक शीर्ष अधिकारी ने कहा कि भारत इस कोरोना महामारी को समाप्त करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने जा रहा है। वैक्सीन निर्माण क्षमता को विस्तार करने के लिए भारत ने काफ़ी निवेश किया है। दूसरे शब्दों में कहा कि भारत इस महामारी को समाप्त करने में ग्रह पृथ्वी पर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाने जा रहा है। भारत में अमेरिकी राजदूत रहे रिचर्ड वर्मा के साथ चर्चा के दौरान उन्होंने कहा कि अभी हम वास्तव में कठिन दौर में हैं, क्योंकि वैक्सीन की व्यापक कमी है। भारत बहुत जल्द इस क्षेत्र में वापसी करने वाला है। मुझे लगता है कि भारत एक प्रेरणा के रूप में सामने आया है। भारत जलवायु के मोर्चे पर अक्षय ऊर्जा के लिए अपने संक्रमण में नवाचार कर रहा है। वह अपनी वैक्सीन निर्माण क्षमता का भी विस्तार कर रहा है। उन्होंने जोर देकर कहा कि एक बार जब भारत अपनी स्थिति में आ जाता है तो आप जानते हैं कि यह निश्चित रूप से भारतीय लोगों के हित में होगा। हम भी ऐसा करने के लिए उनका समर्थन करना चाह रहे हैं। अमेरिका की यह हौसला अफजाई खास है, क्योंकि वैक्सीनेशन में अन्य देशों को भारत ने काफ़ी पीछे छोड़ा है। कोलंबो पोर्ट पर भारतीय कंपनी के स्वामित्व वाले समुद्री टर्मिनल के निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। बहुप्रतीक्षित योजना को श्रीलंका में सरकारी मंजूरी मिलने के बाद the Sri Lanka ports authority और भारत का निजी क्षेत्र की कंपनी के बीच इसके लिए करार हुआ है। श्रीलंका में आर्थिक कब्जे की ओर बढ़ रहे चीन के लिए इसे बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। इस परियोजना को श्रीलंका के बंदरगाह सेक्टर में अब तक का सबसे बड़ा विदेशी निवेश माना जा रहा है। द श्रीलंका पोर्ट्स ने एक बयान में कहा है कि यह समझौता करीब 70 करोड़ डॉलर का है। अडानी समूह इस बंदरगाह को श्रीलंका की कंपनी जॉन कील्स के साथ मिलकर बनाएगी। जॉन कील्स करीब चौंतीस फीसदी और अडानी समूह का इक्यावन फीसदी का भागीदार होगा। नए बनने वाले कंटेनर जेटी पोर्ट का नाम कोलंबो वेस्ट इंटरनेशनल टर्मिनल रखा गया है। परियोजना के पहले चरण में 600 मीटर टर्मिनल बनाया जाएगा और यह दो साल के अंदर पूरा हो जाएगा। करार के अनुसार इस पर अगले 35 साल तक भारतीय कंपनी का स्वामित्व रहेगा। उसके बाद टर्मिनल श्रीलंका सरकार के अधीन हो जाएगा। यह नया कंटेनर जेटी हर साल 32 लाख कंटेनर का आवागमन संभालेगा। यह करीब 1.4 किलोमीटर लंबा और 20 मीटर गहरा है। भारत के खिलाफ नापाकी साजिश रच रही पाकिस्तानी सेना के अधिकारी अब चीन की सेना पीएलए के भारत से लगती सीमा के थिएटर कमांड के मुख्यालय में तैनात है। खुफिया सूत्रों का मानना है कि चीन और पाकिस्तान के बीच खुफिया सूचनाओं को साझा करने के लिए समझौता होने के बाद इन पाकिस्तानी सेना के अधिकारियों को तैनात किया गया है। चीनी सेना के पश्चिमी और दक्षिणी थिएटर कमांड में पाकिस्तानी सैन्य अधिकारियों के तैनाती के संकेत मिले हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी सेना के संपर्क अधिकारी चीन के पश्चिमी थिएटर कमांड और दक्षिणी थिएटर कमांड में तैनात किए गए हैं। चीनी सेना के इसी कमांड के पास भारत से लगती देश की सीमा शिजियांग और तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। चीन ने पिछले महीने ही जनरल वांग हेजियांग को पश्चिमी थिएटर कमांड का नया कमांडर नियुक्त किया था। बता दें कि भारत और चीन के बीच कई दौर की बातचीत के बाद भी चीन की सेनाएं वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी एलएसी पर लद्दाख क्षेत्र में तैनात है। खुफिया सूत्रों के मुताबिक कर्नल रैंक के पाकिस्तानी सेना के अधिकारी joint staff department of the central military commission में तैनात है। इसी कमीशन के पास युद्ध की रणनीति बनाने, प्रशिक्षण और चीनी सेना की रणनीति बनाने की जिम्मेदारी है।
गत अगस्त में ही खबर आई थी कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने देश की आर्थिक हालत सुधारने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से दो दशमलव पचहत्तर बिलियन डॉलर का कर्ज लिया है। भारतीय रुपए में कर्ज की यह राशि बीस हजार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा बैठती है। पहले से ही हर पाकिस्तानी नागरिक के ऊपर एक लाख पचहत्तर हजार रुपये का कर्ज चढ़ा हुआ है। पाकिस्तान की संसद में खुद इमरान खान सरकार ने कबूल किया है कि अब हर पाकिस्तानी के ऊपर अब एक लाख पचहत्तर हजार रुपये का कर्ज है। पाकिस्तान की यह कंगाली अब खुलकर सामने आ रही है। सरकार पैसे जुटाने के लिए तरह तरह के उपाय कर रही है। पाकिस्तान के सूचना एवं प्रसारण मंत्री फवाद चौधरी ने देश के पहले भांग के खेत का उद्घाटन किया है। इस मौके पर उन्होंने विज्ञान एवं तकनीक मंत्रालय और खासकर Pakistan Council of Scientific and Industrial Research को सम्मानित किया। भांग एक मादक पदार्थ होता है, लेकिन दुनिया में कई जगह इसका इस्तेमाल मेडिकल रूप में भी किया जाता है। पाकिस्तान सरकार भांग की खेती को बढ़ावा देना चाहती है ताकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसे बेचकर मोटी कमाई की जा सके। ट्विटर पर फवाद चौधरी ने कहा कि इस परियोजना को आगे बढ़ते देखना बेहद खुशी की बात है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान करोड़ों डॉलर के भांग उद्योग में अहम भागीदार बनने जा रहा है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB News के साथ। नमस्कार।